नमस्कार, welcome you all once again. जैसा कि आप सभी को पता है, बीएससी पार्ट थर्ड के लिए यूनिट थर्ड हमने शुरू की थी, उसमें आज हम लेकर आए अपना लेक्चर नंबर 11। ये यूनिट ऑलमोस्ट ख़त्म होने को है, इसमें अब बहुत कुछ ज़्यादा बचा नहीं है, दो या तीन लेक्चर्स में ये ख़त्म हो जाएगी। उसके बाद हम इसकी सेकेंड यूनिट शुरू करेंगे जो कि है हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड्स। जैसा कि पिछले लेक्चर में आपको पता है हमने क्या देखा था, हमने देखा था कि glucose से ग्लूकोसाइड कैसे बनता है, या फिर glucose हो, कोई भी मोनोसेक्राइड हो, फ्रक्टोज हो, glucose हो, माल्टोज हो, लैक्टोज हो, कुछ भी हो, तो उनसे हम ग्लूको ग्लूकोसाइड्स कैसे बनाएंगे। ग्लूकोसाइड्स नहीं, ग्लाइकोसाइड्स, जो कॉमनली उनको हम क्या कहते हैं, ग्लाइकोसाइड्स कहते हैं। अगर glucose से बना हुआ है तो ग्लूकोसाइड, फ्रक्टोज से बना हुआ है तो फ्रक्टोसाइड। तो जिस तरह से हम glucose से निर्माण करते हैं उसी तरह से हम फ्रक्टोज से भी निर्माण कर सकते हैं। जैसा कि आपको पता है फ्रक्टोज में अगर आपको याद हो तो मैंने glucose के साथ उसकी साइक्लिक स्ट्रक्चर बताई थी कैसी होती है। तो उसमें कौन सी संरचना होती है, फ्यूरानोज। फ्यूरानोज मतलब फाइव मेंबर रिंग बनती है, पाँच सदस्यों वाली वलय बनती है। और glucose के केस में कौन सी बनती है, छः सदस्य वाली वलय। वहाँ पर पाँच सदस्य वाली वलय क्यों बनती है, क्योंकि जो कार्बोनिल ग्रुप है वो दूसरे कार्बन पर है, तो वहाँ से केवल पाँच सदस्य वाली वलय बन सकती है। तो यहाँ पर जो इसी तरह से जिस तरह से glucose में मैकेनिज्म हुआ था बिल्कुल उसी तरह से फ्रक्टोज में होगा, तो कोई डिफरेंस नहीं है ज़्यादा, तो आप वहाँ से कर सकते हैं। ठीक है, अब हम देखेंगे कि glucose से हम ईथरों का निर्माण कैसे करेंगे। आज हम जो फॉर्मेशन देखने वाले हैं वो कौन सी है, glucose से ईथर का निर्माण। ईथर क्या होता है भाई, ईथर क्या होते हैं भाई? ईथर, ईथर मतलब इस तरह से आर ओ आर, दो एल्काइल ग्रुप किससे जुड़े हुए हों, एक ऑक्सीजन से जुड़े हुए हों, तो उसको हम क्या बोलते हैं, ईथर बोलते हैं, है ना। तो इसका मतलब ऑक्सीजन जुड़ा होना चाहिए दोनों तरफ किससे, कार्बन से। तो इस तरह की जो स्ट्रक्चर होती है वो ईथर होती है। अब हम देखेंगे कि glucose से ईथर कैसे बनाएं। तो जिस तरह से हमने कल क्या बनाया था, ग्लूकोसाइड बनाया था, बाकी की रिएक्शन हम ग्लूकोसाइड से करेंगे। कल हमने क्या बनाया था, ग्लूकोसाइड। नेक्स्ट जो हमने पिछला लेक्चर पढ़ा था उसमें हमने ग्लूकोसाइड बनाना सीखा था। तो ये जितनी भी रिएक्शंस हम कर रहे हैं, फॉर्मेशन, ग्लूकोसाइड और ईथर का निर्माण, एस्टर का निर्माण, ये सभी कौन सी स्ट्रक्चर में होंगी, साइक्लिक स्ट्रक्चर में, glucose की साइक्लिक संरचना में, क्योंकि वही स्टेबल होती है, वही ज़्यादा बनती है। तो क्या होगा देखते हैं, ईथरों का निर्माण कैसे होता है।
जैसा कि हम जानते हैं जो हमारे glucose हैं, फ्रक्टोज हैं, ये सभी क्या होते हैं, पॉलीहाइड्रोक्सी मॉलिक्यूल होते हैं। पॉलीहाइड्रोक्सी मतलब पॉली मीन्स बहुत सारे, हाइड्रोक्सी मीन्स हाइड्रोक्सिल समूह। तो ये ऐसे मॉलिक्यूल्स होते हैं, ऐसे अणु होते हैं जिनमें एक से ज़्यादा हाइड्रोक्सिल समूह उपस्थित होते हैं ना। जैसे glucose को देखा था ना, ये जो स्ट्रक्चर बनाई थी हमने साइक्लिक, glucose किसकी स्ट्रक्चर फॉर्म में रहता है, साइक्लिक फॉर्म में रहता है। तो यहाँ पर ये भी ओ OH है, यहाँ H O H H O H और ये C H two O H, ठीक है। इस तरह से संरचना है। हम देख रहे हैं यहाँ पर भी हाइड्रोक्सिल ग्रुप है, हाइड्रोक्सिल, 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 कितने सारे हाइड्रोक्सिल ग्रुप है, है ना। तो जिसकी वजह से ये क्या होता है, जो नॉर्मल हमारे अल्कोहल होते हैं, जो भी हमारे अम्ल, अल्कोहल हैं, उनसे ज़्यादा अम्लीय होते हैं, अल्कोहल से ज़्यादा अम्लीय होते हैं ये मोनोसेकेराइड्स। जानते होंगे ना, अल्कोहल में पढ़ा होगा, ये होता है आर ओ एच बॉन्ड होता है अल्कोहल में, आर ओ एच। तो ये जो ऑक्सीजन और हाइड्रोजन वाला बॉन्ड होता है ये कैसा होता है, पोलर होता है, इसलिए ये ब्रेक हो जाता है। दोनों तरह की रिएक्शन देता है अल्कोहल, ये वाला बॉन्ड भी ब्रेक होता है और ऐसी रिएक्शन भी देता है जिसमें ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच का बॉन्ड ब्रेक होता है। तो यहाँ से ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच का बॉन्ड ब्रेक होगा तो क्या बनेगा, ये बनेगा R O minus plus H plus, यानी यहाँ से बाहर क्या निकलेगा, एच प्लस बाहर निकलेगा। और एच प्लस जहाँ बाहर निकलता है, यानी जो एच प्लस देते हैं उनको हम क्या कहते हैं, उन्हीं को तो हम कहते हैं अम्ल। जो मॉलिक्यूल एच प्लस देते हैं उनको क्या कहते हैं, अम्ल। इसका मतलब अल्कोहल्स जो होते हैं हमारे, उनके अंदर थोड़ा या थोड़ा बहुत, बहुत ज़्यादा तो नहीं, थोड़ा बहुत, क्योंकि ये अम्लीय तो होते हैं लेकिन बहुत ज़्यादा अम्लीय नहीं होते। कैसे होते हैं, दुर्बल अम्लीय होते हैं। कैसे, दुर्बल अम्लीय होते हैं। तो इनके अंदर क्या होता है, अम्लीय करेक्टर आ जाता है, अम्लीय गुण आ जाता है, और वो भी कैसा, बहुत कम, बहुत दुर्बल। अगर इनकी कंपैरिजन इनसे की जाए तो यहाँ तो केवल एक हाइड्रोक्सिल समूह था, कितने हाइड्रोक्सिल समूह है, एक हाइड्रोक्सिल समूह है, और यहाँ पर तो इतने सारे हाइड्रोक्सिल हैं। इसका मतलब इनकी जो अम्लीयता होगी वो नॉर्मल अल्कोहलों से थोड़ी सी क्या होगी, ज़्यादा होगी। हालांकि बहुत ज़्यादा अम्लीय ये भी नहीं होते, लेकिन नॉर्मल अल्कोहलों की तुलना की जाए तो उनसे ये थोड़े से ज़्यादा अम्लीय होते हैं, क्योंकि इसमें बहुत सारे हाइड्रोक्सिल ग्रुप है, तो बहुत सारे एच प्लस आयन हमको प्राप्त हो सकते हैं, है ना। तो होता क्या है, इनके अम्लीय गुण की वजह से ये क्या होते हैं, नॉर्मल अल्कोहलों की तुलना में अधिक अम्लीय होते हैं, इसलिए इनका जो ईथरीकरण है, ईथरीकरण मतलब ईथर का निर्माण, जो ईथर का निर्माण होता है उसे हम क्या बोलते हैं, ईथरीकरण। तो इनका जो ईथरीकरण है वो क्या हो जाता है, आसानी से हो जाता है, क्योंकि इनका अम्लीय नेचर जो है यानी एसिडिक करेक्टर जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा होता है। तो हम देखते हैं कि हम कैसे ईथर का निर्माण करेंगे, ठीक है। तो हम यहाँ लिख सकते हैं, पहले लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं कि मोनोसेकेराइड में एक से अधिक हाइड्रोक्सिल समूह, एक से अधिक हाइड्रोक्सिल समूह उपस्थित होने के कारण, होने के कारण इनका क्या हो जाता है, इनका, इनका या इनकी लिखो, इनकी किसकी बात करें हम, अम्लीयता, इनकी अम्लीयता किससे अधिक होती है, अल्कोहलों से अधिक होती है। और जस्ट because इनकी एसिडिक नेचर ज़्यादा होती है अल्कोहलों से, इसलिए इनका क्या हो जाता है, इसलिए इनका ईथरीकरण करना आसान होता है, इसलिए इनका ईथरीकरण करना बहुत आसान होता है, यानी कि इनका हम ईथरीकरण आसानी से कर सकते हैं। ठीक है, करेंगे कैसे भाई, कर तो सकते हैं लेकिन करेंगे कैसे, तो होगा कैसे भी निर्माण, तो ये निर्माण करेंगे हम ग्लूकोसाइड से। किससे करेंगे, ग्लूकोसाइड, जिसका कल हमने फॉर्मेशन देखा था कि ग्लूकोसाइड कैसे बनते हैं। तो अब जो ये रिएक्शन होंगी वो किसके साथ होंगी, ग्लूकोसाइड के साथ। तो हम यहाँ लिख सकते हैं यदि किसको, ग्लूको, ग्लूकोसाइड को किसके साथ, NaOH के साथ, वो भी कैसा, जलीय, तो जलीय NaOH के साथ किसको, यदि ग्लूकोसाइड को जलीय NaOH के साथ, या यूँ कह लें जलीय NaOH के विलयन में, विलयन लेंगे इसका किसमें बना हुआ, जलीय NaOH। तो यदि ग्लूकोसाइड को जलीय NaOH के विलयन में किसके साथ अभिक्रिया कराते हैं, डाई मिथाइल सल्फोनेट, किसके साथ, डाई मिथाइल, डाई मिथाइल सल्फेट के साथ क्या कराने पर, अभिकृत कराने पर, डाई मिथाइल सल्फेट के साथ अभिकृत कराने पर किसका निर्माण होता है, किसका निर्माण होता है, ईथरों का निर्माण होता है, जिसको हम क्या बोल सकते हैं कि क्या किया बनता है, इसको हम बोल सकते हैं कि क्या बनता है, पेंटा मेथिल व्युत्पन्न प्राप्त होता है। क्या होता है भाई ये देखते हैं। किसकी रिएक्शन करानी है, ग्लूकोसाइड की। ग्लूकोसाइड क्या होता है, कल हमने बनाया था भाई, ग्लूकोसाइड की फॉर्मेशन हमने देखी थी पिछले वीडियो में, ठीक है। क्या होगा, यहाँ पर कौन सा ग्रुप आ जाएगा, ओ सी एच थ्री। ये तो होता है ग्लूकोसाइड में, ओ एच ग्रुप हट जाता है, ये ग्रुप था पहले ओ एच, यहाँ से हाइड्रोजन हट गया, उसकी जगह कौन आ जाता है, सी एच थ्री, तो ये वही बन गया ओ सी एच थ्री। बाकी H O H O H H O H H और ये हमारा C H two O H. क्या है ये, ग्लूकोसाइड है। क्या है, ग्लूकोसाइड। यहाँ पर लिख भी दें कौन सा है, अल्फा है या बीटा है, वो हम नहीं बता सकते क्योंकि हमने बॉन्ड को इस तरीके से दिखाया है, यानी स्टीरियोकेमिस्ट्री को डिफाइन हमने नहीं किया है, यानी कि हमें नहीं पता है कि जो हमको दिया गया है वो कौन सा है, वो अल्फा ग्लूकोसाइड है या बीटा ग्लूकोसाइड है। दोनों तरह का हो सकता है, अल्फा भी हो सकता है और बीटा भी हो सकता है। तो हम ये लेकर नहीं चल रहे, किसी एक फॉर्म को लेकर नहीं चल रहे, ठीक है। तो अब क्या होगा देखते हैं। ये ग्लूकोसाइड है, इसकी रिएक्शन किसके साथ करानी है, इसका विलयन लेना है, किसमें बना हुआ, एक्वस एन ए ओ एच, जलीय एन ए ओ एच में इसका विलयन लेना है। और इसकी रिएक्शन किसके साथ करानी है, इसकी रिएक्शन करानी है C H three O S double one O O C H three. What is this, ये क्या है, ये है डाई मिथाइल सल्फेट। क्या है ये, यही है डाई मिथाइल सल्फेट। तो इसके साथ रिएक्शन कराएंगे तो होगा क्या, तो होगा ये कि जितने भी हाइड्रोक्सिल ग्रुप हैं, ये भी, ये भी, ये भी, ये भी, ये सब किस में चेंज हो जाएंगे, ईथर में। ईथर मतलब ये भी तो ईथर है, ये भी तो ईथर में चेंज हुआ है। यहाँ पर ऑक्सीजन किससे जुड़ा है, कार्बन, और यहाँ पर भी कौन है, कार्बन। तो जब दो कार्बन के बीच ऑक्सीजन होता है, यानी कि ये कोई आर ग्रुप है, यहाँ पर क्या है, कोई आर ग्रुप, यानी ये पूरा क्या है, एक आर ग्रुप, और ये भी क्या है, एक आर ग्रुप, बीच में क्या है, ऑक्सीजन, तो ये क्या है, ईथर। तो यहाँ पर भी तो ईथर बना हुआ था ग्लूकोसाइड में, लेकिन ईथर कितनी पोजीशन पर बना हुआ था, केवल एक पोजीशन पर, इसलिए इसका नाम क्या था, ग्लूकोसाइड। लेकिन जैसे ही हम इसकी रिएक्शन इसके साथ कराएंगे, एक्वस एन ओ एच में लेंगे और इसके साथ रिएक्शन कराएंगे, तो होगा क्या, जितने भी ओ एच ग्रुप हैं उनकी जगह पर क्या आ जाएगा, यही आ जाएगा। क्या आ जाएगा, ओ सी एच थ्री। तो क्या बनेगा हमारे पास, ये बनेगा। तो इसकी तो स्टीरियोकेमिस्ट्री हमें पता ही नहीं थी, ये तो ऐसे ही रहेगा। और बाकी के भी ओ क्या बन जाएंगे, ये भी ओ सी एच थ्री में चेंज हो गया, ये भी क्या बन जाएगा, ओ सी एच थ्री, ओ सी एच थ्री और ये भी बन जाएगा ओ सी एच थ्री यानी जितने भी हाइड्रोक्सिल ग्रुप थे वो सभी किसमें चेंज हो गए? ईथर ग्रुप में चेंज हो गए। तो ये क्या हुआ? ईथरों का निर्माण हुआ। ये क्या बन गया? ये बन गया पेंटामिथाइल। क्या बन गया? पेंटामिथाइल। और क्या नाम देंगे हम इसको? पेंटामिथाइल ग्लूकोसाइड या ग्लूकोपायरानोसाइड। इस रिंग को छह मेंबर रिंग जो होती है उसको कौन सी रिंग बोला जाता है? पायरानोज रिंग। और ये क्या बन चुका है? ओ सी एस थ्री, यानी कि एक नॉन रिड्यूसिंग शुगर। और नॉन रिड्यूसिंग शुगर जो होती है उनके एंड में क्या आता है? आइड आता है, है ना। तो हम ये क्या लिख सकते हैं? ये है पेंटामिथाइल, अल्फा भी हो सकता है, बीटा भी हो सकता है, स्टीरियोकेमिस्ट्री नहीं पता। तो पेंटामिथाइल ग्लूकोपायरानोसाइड, ठीक है। तो क्या है ये? ग्लूकोपायरानोसाइड भी लिख सकते हो और आप इसको ग्लूकोसाइड भी लिख सकते हो। कैसा? पेंटामिथाइलेटेड ग्लूकोसाइड। और ये हमारी कौन सी रिंग थी? ये थी, यहाँ पर भी हमें अल्फा बीटा नहीं पता है तो हम क्या लिखेंगे? ये क्या थी? ये थी हमारी ग्लूकोपायरानोसाइड रिंग। कौन सी रिंग थी ये? ग्लूकोपायरानोसाइड लिया था हमने। ग्लूकोसाइड को ही हम क्या बोल सकते हैं? ग्लूकोपायरानोसाइड। और इसी को हम क्या बोलते हैं? इसी को बोलते हैं ग्लूकोसाइड, ठीक है। तो इसको रिएक्शन कैसे कराया? एक्वस एन के साथ बने विलयन में इसको रिएक्शन कराया डाईमिथाइल सल्फेट के साथ। और क्या हुआ? जितने भी ओ एच ग्रुप थे उनकी जगह पर क्या आ गया? एस्टर ग्रुप बन गया, यानी ओ सी एस थ्री बन गया। तो ये इस तरीके से हम ईथरों का निर्माण करते हैं। अब मैकेनिज्म देखेंगे, पहले इसे नोट कीजिए जल्दी से, जल्दी से इसे नोट कीजिए, फिर मैकेनिज्म देखते हैं कैसे होता है ये। ठीक है, मैकेनिज्म देखते हैं इसका कैसे करेंगे। यहाँ पर जुड़ा हुआ है ऑक्सीजन, यहाँ पर है हमारे पास ओ सी एच थ्री ग्रुप, जो कि स्टीरियोकेमिस्ट्री डिफाइन नहीं है, यानी अल्फा लिया है बीटा लिया है हमको पता नहीं है, दिख तो रहा है ना। यहाँ पर एच होगा, ओ एच, एच, ये है ओ एच, ऊपर एच, ओ एच। ये जो लार्ज ग्रुप होंगे उनको हमेशा कौन सी पोजीशन पर रखना है? इक्विटोरियल पर रखना है, एक्सियल पर नहीं रखना है। तो ये रिएक्शन होगा कैसे? हमने इसका विलयन लिया है किसमें? एन ए ओ एच में। किसमें लिया है? एक्वस एन ए ओ एच, जलीय विलयन लिया है, ठीक है। जैसे ही हम एन ए ओ एच लेंगे, क्या लेंगे? एन ए ओ एच लेंगे, तो होगा क्या?
होगा क्या, यहाँ से हमें क्या मिलेगा, यहाँ से हमें मिलेगा ओ एच माइनस। क्या मिलेगा, ओ एच माइनस। और ओ एच माइनस क्या है, ये होता है बेस। क्या है ये, बेस की तरह काम करेगा। बेस का काम क्या है, बेस का काम है भाई प्रोटॉनों को लेना। बेस का काम क्या है, प्रोटॉन को ग्रहण करना। कौन से प्रोटॉन, जो एसिडिक प्रोटॉन होते हैं उनको ग्रहण करना। और एसिडिक प्रोटॉन कौन से हैं, ये भी, ये, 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 ये सब क्या है, एसिडिक प्रोटॉन, क्योंकि ऑक्सीजन से जुड़े हुए हैं। अब ये भी बताया मैंने, अल्कोहल में ये जो ओ एच बॉन्ड होता है ये कैसा होता है, एसिडिक होता है, पोलर, पोलैरिटी होने की वजह से, क्योंकि ऑक्सीजन की विद्युत ऋणात्मकता क्या है, ये है ना, ऑक्सीजन की विद्युत ऋणात्मकता ज़्यादा है और इसलिए क्या करेगा ये, यहाँ से इलेक्ट्रॉनों को खींचता है, तो इस पर डेल्टा पॉजिटिव और डेल्टा नेगेटिव, यानी कि ये जो प्रोटॉन है ये कैसा होता है, एसिडिक होता है, अम्लीय होता है। तो ये जो प्रोटॉन, तो बेस काम क्या करेगा, बेस लेगा प्रोटॉन, वो भी कौन सा, अम्लीय प्रोटॉन। तो मान लो ये ओ एच है, तो बेस क्या करेगा, इस प्रोटॉन को ले लेगा। जैसे ये प्रोटॉन को ले लेगा, ये बॉन्ड कहाँ चला जाएगा, ऑक्सीजन पर चला जाएगा। तो क्या बनेगा, तो बनेगा ये, यहाँ तो no change O C H three, यहाँ क्या बन जाएगा, यहाँ बन जाएगा ओ माइनस। क्या बना, ओ माइनस। बाकी हम ऐसे ही लिख दें, ये बना ओ माइनस बन गया, बेस ने प्रोटॉन ले लिया। अब क्या होगा, अब हमारे पास रिएक्शन मिक्सचर में क्या है, किसके साथ अभिकृत कराया था, ये लिया था हमने C H three O S double bond O double bond O O C H three, ठीक है, ये था। तो हम जानते हैं ऑक्सीजन की विद्युत ऋणात्मकता क्या है, ज़्यादा है, तो ये बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉनों को क्या करेगा, अपनी तरफ आकर्षित करेगा। तो ये जो बॉन्ड होगा ये पोलर हो जाएगा, ये बॉन्ड भी कैसा हो जाएगा, पोलर हो जाएगा। तो क्या होगा, जैसे ही ओ एच माइनस इस सी एच थ्री पर अटैक करेगा तो ये एक अच्छा लीविंग ग्रुप होने की वजह से बाहर निकल जाएगा। ये क्या हो जाएगा, बाहर निकल जाएगा, क्योंकि एक अच्छा लीविंग ग्रुप है। तो यहाँ पर क्या फॉर्मेशन होगी, ओ माइनस कहाँ अटैक किया, कार्बन पर अटैक किया, और ये बॉन्ड ब्रेक होकर कहाँ चला गया, ऑक्सीजन पर चला गया। तो क्या बनेगा, ये बना ओ सी एच थ्री, यहाँ एच, और ये क्या बन गया, ये बन गया ओ सी एच थ्री। यहाँ पर क्या है, एच ओ एच, एच और ये है ओ एच, और ये क्या है, C H two O H. क्या है, C H two O H. यानी कि अब ये जो एल्कोहलिक ग्रुप था, ओ एच ग्रुप था, अब किसमें चेंज हो गया, ओ सी एच थ्री, एस्टर में चेंज हो गया। अब क्या होगा, क्योंकि हमने रिएक्शन मिक्सचर में लिया है तो ऐसा तो नहीं एक ही एन ए ओ एच होगा, एक ही ओ एच माइनस होगा और एक ही प्रोटॉन लेगा ना। ये रिएक्शन क्या होगा, जिस तरह से ये एक ओ सी एच थ्री बना है इसी तरह से अब बाकी सारे ओ एच भी क्या होंगे, ओ सी एच थ्री में कन्वर्ट होंगे। मैकेनिज्म सेम रहेगा, बेस आएगा प्रोटॉन लेगा, बेस आएगा प्रोटॉन लेगा, नेगेटिव चार्ज आएगा और नेगेटिव चार्ज किस पर अटैक करेगा, सी एच थ्री पर अटैक करेगा और ओ माइनस बाहर निकल जाएगा। तो यानी कि ये रिएक्शन आगे और होगी, कई सारे स्टेप्स में। आगे क्या होगी, मैंने इस तरह के तीरों से दिखाया, इसका मतलब सेम रिएक्शन जैसे अभी मैंने कराई है, सेम इसी तरह से रिएक्शन होगी बाकी के ओ एच ग्रुप पर, जो बचे हुए ओ एच ग्रुप हैं उन पर भी सेम तरीके से रिएक्शन होगी। तो कई सारे स्टेप और आगे बनेंगे। आप बनाना चाहें तो बना सकते हैं उन सारे स्टेप को, या तो फिर आप ऐसे दिखा सकते हैं कि आगे और रिएक्शन होगी और भी स्टेप्स होंगे, और फाइनली हमको क्या मिल जाएगा, फाइनली हमको मिल जाएगा ये, या तो ओ सी एस थ्री पहले से ही था, ये वाला ओ सी एस थ्री में चेंज हो गया, और बहुत सारे स्टेप होने के बाद ये सभी किसमें चेंज हो जाएंगे, ये सभी चेंज हो जाएंगे ओ, ओ सी एस थ्री में, है ना। तो इस तरह से हमारे पास हमारा फाइनल प्रोडक्ट आ जाता है, जो कि क्या है, ईथर है। क्या है, ईथर है। और इसका नाम क्या है, इसका नाम क्या दे सकते हैं हम, इसका नाम क्या दे सकते हैं हम, हमको दे सकते हैं पेंटामिथाइल व्युत्पन्न भी कह सकते हैं, या इसी को हम कह सकते हैं पेंटामिथाइल, क्या बनाइए पेंटामिथाइल, क्यों, क्योंकि पांच मिथाइल ग्रुप हैं, पेंटामिथाइल ग्लूकोपायरानोसाइड। अल्फा और बीटा हमने नहीं लिखा है क्योंकि ये अल्फा भी हो सकता है, बीटा भी हो सकता है, कोई सा भी हो सकता है, अल्फा भी हो सकता है, बीटा भी हो सकता है, क्योंकि हमने कोई सी एक फॉर्म को नहीं लिया है। अगर ये अल्फा होता तो ये क्या बनता है, अल्फा पेंटामिथाइल ग्लूकोपायरानोसाइड, और अगर हमने ये बीटा लिया होता तो बीटा बनता। रिएक्शन सेम होती मैकेनिज्म दोनों की, ठीक है। तो इस तरह से glucose के ईथरों का निर्माण होता है। नोट कीजिए जल्दी से, फिर आगे चलते हैं। अगर आपको याद हो तो इसी तरह का सेम रिएक्शन हमने वहाँ भी कराया था ओपन चेन में, लेकिन glucose ओपन चेन में ज़्यादा रहता नहीं है, हमेशा क्या रहता है, क्लोज चेन में रहता है, इसी तरह की फॉर्म में रहता है, ओपन चेन ज़्यादा स्टेबल नहीं है। तो ये जो है इसी तरह की फॉर्म में पाया जाएगा। नोट कर लिया, आगे चलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे हम एस्टरों का निर्माण। जैसे ईथर का निर्माण किया है, ऐसे अब हम किसका करेंगे, एस्टरों का निर्माण करेंगे, निर्माण करेंगे। कैसे होगा, एस्टर क्या होते हैं, इससे पहले हमें पता होना चाहिए एस्टर क्या होते हैं। एस्टर होते हैं जैसे R C double bond O O R, ये क्या है, ये एस्टर है, यानी कि इसमें ये ग्रुप होना चाहिए, C double bond O O R, इस तरह से ग्रुप होना चाहिए। तो ये क्या कहलाते हैं, एस्टर कहलाते हैं। यानी कि हमको एल्कोहलों में क्या करना पड़ेगा, ओ तो पहले से ही होता है, लेकिन उसकी जगह पर हमें क्या जोड़ना पड़ेगा, आर सी ओ ग्रुप को लाना पड़ेगा, तब वो किस में चेंज हो जाएंगे, एस्टर में चेंज हो जाएंगे। तो ये हम कैसे करेंगे वही हमको देखना है।
ये एक तरह की एसिटाइलेशन रिएक्शन है। शायद आपको याद हो हमने ओपन चेन में भी ये रिएक्शन करा रखी है। ओपन चेन जो थी glucose की उसमें ये रिएक्शन करा रखी है, जिसमें एसिटाइलो का निर्माण होता था। और हमने जो इंटर कन्वर्जन किया उसमें कई बार हमने एसिटाइलो का निर्माण किया। जैसे मैंने बोला ये क्या बना, एसीटेट बना, यानी कि उसको एक और नाम से बोला था एस्टर बना। तो वही हमको करना है, लेकिन किसी एक ऑक्सीजन पर नहीं बल्कि सारे ऑक्सीजन पर, और वो भी कौन सी संरचना में, चक्रीय संरचना में। तो वो हम कैसे करेंगे वो हमें देखना है, ठीक है। तो क्या होता है कि जब किसी मोनोसैकेराइड को, मोनोसैकेराइड मतलब कोई सा भी हो सकता है, glucose हो सकता है, क्या कहते हैं राइबोज हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो क्या किया गया करेंगे, कोई सा भी सॉरी ग्लू, glucose हो सकता है, फ्रक्टोज हो सकता है, मैनोज हो सकता है, कोई सा भी मोनोसैकेराइड हो सकता है। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे कि जब किसको, मोनोसैकेराइड, वो तो कोई सा भी सकता है, लेकिन हम ज़्यादातर हमेशा क्या लेकर चलते हैं, glucose, क्योंकि वो इम्पॉर्टेंट है। तो जब मोनोसैकेराइड को किसके साथ, सोडियम एसीटेट, सोडियम एसीटेट भी ले सकते हैं, या हम क्या ले सकते हैं, या ए सी टू ओ भी ले सकते हैं, acetic anhydride. A C two O का मतलब क्या है, एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ, हाइड्राइड, हाइड्राइड के साथ कैसे माध्यम में, हाइड्राइड के साथ दुर्बल क्षारीय माध्यम या दुर्बल क्षार ले लें, दुर्बल क्षार, जैसे कि हमारा जो दुर्बल क्षार जो हम लेते हैं ज़्यादातर वो कौन सा है, पिरिडीन। पिरिडीन एक क्षार है, लेकिन कैसा, दुर्बल क्षार। तो क्या है, को दुर्बल क्षार के साथ जब मोनोसेकेराइड को सोडियम एसीटेट या क्या है ए सी टू ओ के को दुर्बल क्षार जैसे कि हमारा पिरिडीन, दुर्बल क्षार जैसे कि हमारा पिरिडीन, ठीक है, यहाँ ऐसे लिखें, ऐसे लिखते हैं और अच्छे से। तो जब मोनोसैकेराइड को यहाँ लिख दूँ सोडियम एसीटेट, सोडियम एसीटेट या क्या लेंगे हम, दुर्बल क्षार जैसे कि हमारा पिरिडीन, दुर्बल क्षार हम क्या लेंगे, पिरिडीन के माध्यम में, माध्यम में किसके साथ रिएक्शन कराएंगे, ए सी टू ओ, ये क्या है, acetic anhydride, A C two O क्षारीय दुर्बल क्षार माध्यम, दुर्बल क्षार पिरिडीन के माध्यम में ए सी टू ओ के साथ अभिकृत कराने पर, के साथ अभिकृत कराने पर किसका निर्माण होता है? एस्टरों का निर्माण होता है। यहाँ हम इसको भी बोल सकते हैं क्या? पेंटा एसीटेट, पेंटा एसीटेटों का का निर्माण होता है। पेंटा एसीटेटों का निर्माण होता है, जिन्हें हम क्या बोलते हैं, जो कि हमारे क्या हैं, जो कि हमारे एस्टर होते हैं। ठीक है, किसका निर्माण होगा? पेंटा एसीटेटों का, जो कि क्या है, हमारे एस्टर होते हैं। तो हम देखते हैं कि ये कैसे होगा, देखते हैं। तो क्या लेना पड़ेगा हमको? मोनोसैकेराइड लेना पड़ेगा, यानी कि यहाँ पर हमने ग्लूकोसाइड नहीं लिया है। आपको याद हो पिछले जो ईथर का निर्माण किया था उसमें हमने क्या लिया था? ग्लूकोसाइड लिया था। यहाँ हम ग्लूकोसाइड नहीं ले रहे हैं, क्या ले रहे हैं? मोनोसैकेराइड, यानी कि glucose लेंगे, मैनोज लेंगे, फ्रक्टोज लेंगे, इन्हीं को लेंगे और इनकी कौन सी स्ट्रक्चर? साइक्लिक स्ट्रक्चर में। तो हम क्या बनाएंगे यहाँ पर? glucose ले लिया, मान लो हमने क्या ले लिया, glucose ले लिया, और इस बार हम देखकर बता रहे हैं हमने कौन सा लिया है, अल्फा glucose लिया है। अब यहाँ पर मैंने क्यों लिया है वो मैं बाद में बताऊंगी कि यहाँ पर मैंने स्टीरियोकेमिस्ट्री को क्यों डिफाइन किया है, क्यों अल्फा ही लिया है, क्यों बीटा ही लूँगी, तो वो मैं बताऊंगी बाद में। पहले हम देखते हैं रिएक्शन कैसे होता है। ठीक है, तो ये क्या है, अल्फा डी glucose है। अल्फा क्यों? क्योंकि ये अब ग्रुप कैसा है, अप है, और ये ग्रुप कैसा है, डाउन, यानी दोनों कैसे हैं, एंटी, और एंटी होंगे तो ये कौन सी फॉर्म होती है, अल्फा। तो हमने लिया है अल्फा डी glucose. क्या लिया है? Alpha D glucose. मान लो हमने इसका किसके माध्यम में लिया है, क्षारीय माध्यम में, कौन सा, पिरिडीन। पिरिडीन क्या है हमारा, एक दुर्बल क्षार है। किसके साथ रिएक्शन कराएंगे, A C two O, acetic anhydride. क्या होता है वही एसिटिक एनहाइड्राइड, कई बार बताया मैंने, फिर भी एक और बार बता देती हूँ। ये है हमारा एसिटिक एनहाइड्राइड। ये जो ग्रुप है इसको बोलते हैं हम क्या, ए सी, इसीलिए इसको शॉर्ट में क्या लिखा हुआ है, ए सी। ये भी क्या है, ए सी, तो ए सी टू ओ। तो इस तरह से, तो ये क्या है, एसिटिक एनहाइड्राइड। तो जैसे ही हम इसके साथ रिएक्शन कराएंगे तो क्या होगा, सारे जितने भी ओ एच ग्रुप हैं, ये रिएक्शन कई स्टेप्स में होगी, यानी कि और जितने भी ओ एच ग्रुप में वो सब किस में चेंज हो जाएंगे, एस्टर में चेंज हो जाएंगे। यानी क्या बनेगा हमारे पास, हमारे पास बनेगा यहाँ जो ओ एच था ये भी चेंज हो जाएगा, C double bond O C H three में, और जितने भी ओ थे तो मैं इसको क्या लिख सकती हूँ, ये ओ और ये वाले ग्रुप को नाम क्या दिया था मैंने, ए सी। तो मैं शॉर्ट फॉर्म में लिखूँ सबको, तो मैं यहाँ पर लिखूँगी ओ ए सी, ये भी ओ ए सी में चेंज हो जाएगा, ये भी ओ ए सी में चेंज हो जाएगा, ये भी ओ ए सी में चेंज हो जाएगा।
और ये भी ओ ए सी में चेंज हो जाएगा, ठीक है। ओ ए सी मतलब O C O C S three, और सी ओ सी एस थ्री को हम क्या लिखते हैं, ए सी। तो इसलिए मैंने शॉर्ट फॉर्म में क्या लिख दिया, ओ ए सी ओ ए सी। तो इस तरह से हमारे पास ये बन जाएंगे। क्या बनेगा, ये क्या बना है, हमने अल्फा फॉर्म ली है तो ये भी क्या होगा, अल्फा, ये भी अल्फा फॉर्म है। ये जो एसीटेट बना है, एस्टर बना है, एस्टर को हम क्या बोलते हैं, एसीटेट भी बोलते हैं। तो ये जो एसीटेट या एस्टर बना है कौन सी फॉर्म में बना है, अल्फा बना है, क्योंकि हमने क्या लिया था, अल्फा ली थी। तो ये क्या बन गया, अल्फा। glucose लिया था इसलिए क्या लिखेंगे, ग्लूको। कितने एसीटेट बने हैं, पाँच, तो पाँच के लिए लिखेंगे पेंटा, और ये क्या हो जाएगा, एसीटेट। तो ये क्या बन गया हमारे पास, अल्फा ग्लूको पेंटा एसीटेट बन गया। क्या बना है, अल्फा ग्लूको पेंटा एसीटेट, ठीक है, ठीक है। इससे पहले कि मैं मैकेनिज्म कराऊं, मैं ये रीज़न बता दूं कि मैंने क्यों अल्फा फॉर्म ली, क्यों मैंने इसको स्टीरियोकेमिस्ट्री को इस तरह से नहीं रखा कि ये अल्फा भी हो सकती है, बीटा भी हो सकती है। क्योंकि जब मैं स्टीरियोकेमिस्ट्री को इस तरह से रख रही थी तो क्या था वहाँ पर कि दोनों तरह के आइसोमर बन रहे थे, अल्फा भी बन रहा था, बीटा भी बन रहा था। और जो रिएक्शन ग्लूकोसाइड में लेकर चले थे हम आगे ईथर बनाने में, तो वहाँ पर जो अल्फा बनता, जो रिएक्शन होती है वही बीटा में भी होती है ना। तो यहाँ पर हमने क्या किया है, अल्फा को लेकर चले हैं, तो क्या होगा, अगर हम अल्फा फॉर्म को लेकर चलेंगे तो हमारा प्रोडक्ट भी क्या बनेगा, अल्फा बनेगा। अगर इसकी जगह हमने बीटा डी glucose लिया होता तो प्रोडक्ट भी क्या बनता, बीटा बनता। लेकिन ये तभी बनता अगर हम अल्फा लेके गए तो प्रोडक्ट अल्फा बनेगा, बीटा लिया है तो प्रोडक्ट बीटा बनेगा। लेकिन ये तभी बनेगा जब रिएक्शन कब, कब हो, कैसे टेम्परेचर पर हो, निम्न ताप पर। यानी कि अगर हम इसी अभिक्रिया को किस पर कराएं, निम्न ताप पर संपन्न कराएं, तो क्या बनेगा, अल्फा से अल्फा और बीटा से बीटा का निर्माण होगा। तो ऐसी जो रिएक्शन होती हैं उनको क्या बोला जाता है, स्टीरियो स्पेसिफिक, ठीक है। तो मैं यहाँ लिख सकती हूँ जो अभी बोला मैंने, यदि अभिक्रिया कितने पर कराई जाए, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड, मतलब कि निम्न ताप पर। तो यदि अभिक्रिया किस पर कराई जाए, निम्न ताप पर कराई जाए, कराई जाए तो अल्फा, अल्फा glucose से क्या बनेगा, अल्फा glucose से अल्फा पेंटा एसीटेट तथा, तथा बीटा glucose से क्या बनेगा, बीटा glucose से बीटा पेंटा एसीटेट का निर्माण होता है। यानी कि अगर हम प्रोडक्ट वो रिएक्टेंट अल्फा लेके चल रहे हैं तो अल्फा अल्फा ही मिलेगा हमें प्रोडक्ट में, और अगर हम बीटा लेकर चल रहे हैं तो बीटा ही मिलेगा। ऐसा नहीं हो सकता कि हमको अल्फा और बीटा दोनों ही फॉर्म मिल जाएं, अल्फा और बीटा दोनों ही फॉर्म मिल जाएं, एक मेजर हो और एक माइनर हो, ऐसा नहीं होगा। हमको केवल एक ही प्रोडक्ट मिलेगा। अगर हम अल्फा लेकर चले हैं तो प्रोडक्ट केवल एक ही मिलेगा, अल्फा, ठीक है। अगर बीटा लेकर चले हैं तो प्रोडक्ट केवल एक ही मिलेगा, बीटा। तो जो इस तरह की रिएक्शन होती हैं जहाँ पर हमको केवल एक ही प्रोडक्ट मिलता है, जहाँ पर हमको केवल एक ही प्रोडक्ट मिलता है, तो ऐसी रिएक्शंस को हम क्या कहते हैं? तो ऐसी रिएक्शंस को हम कहते हैं स्टीरियो स्पेसिफिक। क्या कहते हैं? स्टीरियो स्पेसिफिक, त्रिविम विशिष्ट। तो हम यहाँ लिख सकते हैं इस प्रकार की अभिक्रिया को क्या कहते हैं? अभिक्रिया को कहते हैं स्टीरियो स्पेसिफिक, हिंदी में बोलूँ तो त्रिविम विशिष्ट। ये रिएक्शन कैसी होती है? त्रिविम विशिष्ट, यानी एक ही प्रोडक्ट बनेगा। अल्फा लिया है तो अल्फा और बीटा लिया है तो बीटा। और जो ऐसी रिएक्शन होती हैं जिनमें दोनों बनते, अल्फा भी बनता और बीटा भी बनता है, इनमें से एक मेजर होता और एक क्या होता, माइनर, दो प्रोडक्ट बनते। तो इस तरह की जो रिएक्शन होती है इनको बोला जाता है स्टीरियो सिलेक्टिव। क्या बोलते हैं? स्टीरियो सिलेक्टिव, यानी कि यहाँ पर सिलेक्टिविटी होती है, दो प्रोडक्ट बन रहे हैं तो चुनना होता है, सिलेक्टिविटी होती है। तो जहाँ पर दो प्रोडक्ट बनते हैं उनको बोलते हैं स्टीरियो सेलेक्टिव। क्या बोलते हैं? Stereo selective reaction. और जहाँ पर केवल एक ही प्रोडक्ट बनता है उन्हें क्या बोलते हैं? उन्हें बोलते हैं स्टीरियो स्पेसिफिक, यानी कि स्टीरियो स्पेसिफिक त्रिविम विशिष्ट, केवल एक ही प्रोडक्ट बनेगा। तो समझ में आए स्टीरियो स्पेसिफिक और स्टीरियो सेलेक्टिव क्या होते हैं? तो इस तरह से रिएक्शन है। कहने का मतलब क्या है, जैसा कि आपने यहाँ देखा हमने अल्फा डी glucose लिया है तो क्या बना, अल्फा ग्लूको पेंटाएसिटेट बना। और अगर हम क्या लिए लेते, बीटा glucose लेते, मैं बार बार नहीं लिख रही हूँ, बीटा glucose में ओ OH इधर होगा और हाइड्रोजन नीचे होगा, ठीक है। तो अगर हम बीटा glucose लेते और सेम रिएक्शन कराते पिरिडीन की प्रेजेंस में किससे, ए सी टू ओ से, तो हमको क्या मिलता, तो हमको मिलता बीटा ग्लूको पेंटा एसीटेट। तो बीटा लेते तो क्या मिलता, बीटा मिलता। अगर रिएक्शन कितने पर हो रही है, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर। अगर रिएक्शन कितने टेम्परेचर पर हो रही है, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड, यानी निम्न ताप पर। तो अल्फा लेते तो अल्फा प्रोडक्ट, बीटा लेते तो बीटा प्रोडक्ट, ठीक है। अब ये देखते हैं कि मैकेनिज्म कैसे होता है, ये रिएक्शन होती कैसे है, ये बनता कैसे है, वो देखते हैं। पहले इसे नोट कीजिए, इतना नोट कीजिए, फिर मैकेनिज्म देखते हैं। बता दूं, मैकेनिज्म देखते हैं कैसे होगी। ये लिया है हमने, क्या है ये हमारे पास, ये है हमारे पास alpha D glucose, alpha D glucose. किसमें ले रहे हैं हम, पिरिडीन की प्रेजेंस में रिएक्ट, पिरिडीन, पिरिडीन लिया है। तो पिरिडीन क्या होता है, एक क्षार है, दुर्बल क्षार। और क्षारों का काम क्या होता है, बेस, क्षार यानी कि बेस, दुर्बल यानी माइल्ड बेस या वीक बेस है। तो बेस का काम क्या होता है, क्षारों का काम क्या होता है, प्रोटॉन ग्रहण करना। कौन सा प्रोटॉन, एसिडिक प्रोटॉन, जैसा कि हमने ईथरों में किया था। जो बेस होगा वो क्या करेगा, प्रोटॉन ग्रहण करेगा, एसिडिक प्रोटॉन। तो पिरिडीन क्या करेगा, पिरिडीन क्या होता है, बेस होता है, तो क्या करेगा, प्रोटॉन लेगा। मान लो ये वाला प्रोटॉन लिया, एसिडिक प्रोटॉन, तो पिरिडीन आया, इस प्रोटॉन को लिया और ये बॉन्ड ऑक्सीजन पर शिफ्ट हुआ, तो क्या बना, ये बना, सॉरी, ये बना ओ माइनस, बाकी एज it is लिख दो, ठीक है, बाकी हमने एज it is लिख दिया। ये क्या बना, ओ माइनस बना, ठीक है। अब हमारे पास क्या है, हमारे पास ए सी टू उपस्थित है, यानी ये उपस्थित है C H three C double bond O O C double bond O C H three, ये उपस्थित है। यहाँ पर दो कार्बोनिल ग्रुप हैं, ये भी कार्बोनिल ग्रुप है और ये भी कार्बोनिल ग्रुप है, दो कार्बोनिल समूह हैं। हम जानते हैं ये जो डबल बॉन्ड ओ से जुड़ा हुआ है कार्बन, ऑक्सीजन क्या होता है, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो प्रोटॉन को अपनी तरफ खींचेगा, तो ये क्या हो जाता है, डेल्टा माइनस, और ये कार्बन कैसा हो जाता है, डेल्टा प्लस, यानी कि इस पर क्या आ जाता है, बहुत माइनर सा नेगेटिव पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। क्या आ जाता है इस पर, बहुत माइनर यानी बहुत माइन्यूट सा पॉजिटिव चार्ज आ जाता है, डेल्टा प्लस हो जाता है। तो होगा क्या, ये पॉजिटिव चार्ज है, यानी कि यहाँ पर इलेक्ट्रॉनों की कमी है, कार्बन कैसा हो गया, इलेक्ट्रोफिलिक हो गया, यानी कि इसको अब क्या चाहिए, इलेक्ट्रॉन चाहिए, क्योंकि इसके पास इलेक्ट्रॉनों की कमी होगी, ऑक्सीजन ने खींच लिया, तो क्या होगा, ये ऑक्सीजन इसके पास नेगेटिव चार्ज है, यानी इसके पास इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है, तो ये क्या करेगा, ये अटैक कर देगा कार्बोनिल ग्रुप पर, अटैक करेगा कार्बोनिल ग्रुप पर। जैसे ही अटैक करेगा कार्बोनिल ग्रुप पर, ये बॉन्ड कहाँ जाएगा, ऑक्सीजन पर जाएगा, ये बॉन्ड मूव कर जाएगा किस पर, ऑक्सीजन पर। फिर ऑक्सीजन पर कैसा चार्ज आएगा, ये हटा दूँ मैं, जैसे ही ऑक्सीजन पर जाएगा, ऑक्सीजन पर कैसा चार्ज आएगा, नेगेटिव। फिर ये नेगेटिव चार्ज क्या करेगा, वापस अपनी पोजीशन पर आएगा। तो मैं ऐसे देख सकती हूँ, ये बॉन्ड कहाँ गया, ऊपर गया, फिर वापस नीचे आया। ये बॉन्ड पहले कहाँ गया, ऑक्सीजन पर गया, नेगेटिव चार्ज बनाया, फिर वो नेगेटिव चार्ज वापस नीचे आया, यानी डबल बॉन्ड बनाया। और जैसे ही ये वापस नीचे आएगा, जैसे ही ये वापस नीचे आएगा, ये बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा। जैसे ये ऊपर गया वापस आया, ये वाला बॉन्ड ब्रेक हो गया, और ये बॉन्ड ब्रेक हो गया तो यहाँ से क्या निकला, क्या बना हमारे पास, हमारे पास बना, ये बना ओ था, C double bond O C H three, ये बन गया।
ये बन गया। प्लस बाहर क्या निकला, बाहर क्या निकला, बाहर निकल रहा है यहाँ से C S three C O, क्या बाहर निकला, C S three C O, O minus, sorry C S three C O O minus, यानी कि ये बाहर निकला और ये क्या करेगा, जो बेस ने प्रोटॉन लिया था, बेस ने जो प्रोटॉन लिया था उससे वो प्रोटॉन को वापस ले लेगा और क्या बन जाएगा, C S three C O O H बाहर निकल जाएगा। तो इसके साथ साथ और क्या बनेगा, तो यहाँ पर बनेगा C S three C double bond O O H, ये बनेगा, ठीक है। ये रिएक्शन सेम तरीके से आगे भी होगी, आगे स्टेप्स में रिएक्शन होगी, क्योंकि जिस तरीके से इस हाइड्रोक्सिल ग्रुप पर रिएक्शन हुई है, ये भी हाइड्रोक्सिल ग्रुप है, ये भी है, ये भी है, तो बारी बारी से ये सारे के सारे हाइड्रोक्सिल ग्रुप इसी तरह से रिएक्ट करेंगे। पिरिडीन आएगा, प्रोटॉन लेगा, नेगेटिव चार्ज बनेगा, ये अटैक कर देगा किस पर, ए सी ए सी पर, तो फिर क्या बनाएगा, ये चेंज हो जाएगा O C O C S three में, ये किस में चेंज हो जाएगा, O C O C S three, बिल्कुल इसकी तरह O C O C S three में, और क्या बाहर निकल जाएगा, C S three C O O H बाहर निकल जाएगा। यानी सेम स्टेप बार बार रिपीट होंगे, सेम स्टेप बार बार रिपीट होंगे, जब तक रिपीट होंगे जब तक कि सारे ओ एच ग्रुप प्रतिस्थापित ना हो जाएं, ठीक है। तो फाइनली हमको क्या मिलेगा, ये स्टेप बार बार रिपीट होंगे और फाइनली हमको मिलेगा, क्या मिलेगा, ये तो पहले से ही चेंज हो गया C double bond O C S three में, और सारे ही ग्रुप किस में चेंज हो जाएंगे, O C O C S three, O C O इस तरह से। तो ये क्या बन गया, ये क्या बन गया, प्लस बाहर क्या निकलेगा, पाँच सी ओ सी एस थ्री बने तो पाँच C S three C double bond O O H. Final में हमें क्या मिल जाएगा, एक तो वो था, चार और मिलेंगे तो सबको टोटल मिलाकर कितने मिल जाएंगे, तो मैं यहाँ से हटा दूँ इसको, यहाँ से हटा दूँ, ओवरऑल मैंने यहाँ लिख दी है पाँच, तो टोटल कितने मिलेंगे, पाँच C S three C O O H acetic acid के मॉलिक्यूल मिलेंगे। और हमें हमारा क्या मिल जाएगा, हमें मिल गया, ये कैसा है, अल्फा है, ये अप है और ये कैसा है, डाउन, तो दोनों कैसे हैं, एंटी, एंटी है, तो ये कौन सी फॉर्म हो गई, ये हो गई अल्फा ग्लूको, glucose से बना है, पेंटा, पांच आ, पांच और हाइड्रोक्सिल ग्रुप पे सब्सटीट्यूशन हुआ है, क्या बनी है, कौन सा ग्रुप होता है ये, एसी, एसी का मतलब एसीटेट, एसी का मतलब एसीटेट, तो अल्फा ग्लूको पेंटा एसीटेट, तो ये हमारा प्रोडक्ट फॉर्म हो गया। और इसी तरह से बीटा glucose, अगर हम बीटा glucose लेंगे यानी ये वाला ओ एच ग्रुप इधर होगा, हाइड्रोजन इधर होगा, तब भी रिएक्शन सेम तरीके से होगी, यही मैकेनिज्म होगा। पिरिडीन आएगा, प्रोटॉन लेगा, ओ माइनस बनेगा, वो अटैक करेगा ए सी ए सी पर और क्या बना लेगा, एसीटेट बना लेगा, और बारी बारी से सारे हाइड्रोक्सिल ग्रुप प्रतिस्थापित हो जाएंगे। तो जिस तरह से अल्फा का निर्माण हुआ है ग्लूकोपेंटाएसीटेट का, उसी तरह से बीटा ग्लूकोपेंटाएसीटेट का निर्माण होगा, ठीक है।
तो इस तरह से ये रिएक्शन मैकेनिज्म होंगी। तो अब जो हमारा मोनोसैकेराइड्स थे, कार्बोहाइड्रेट चल रहा था, ये आधे से ज़्यादा यूनिट खत्म हो चुकी है क्योंकि जो हमारे मोनोसैकेराइड्स थे वो अब खत्म हो चुके हैं। अब हम मोनोसैकेराइड्स पूरे पढ़ चुके हैं, जो इंपॉर्टेंट पार्ट था इस चैप्टर का वो पूरा हो चुका है। अब दो तीन लेक्चर लगेंगे इस यूनिट को ख़त्म होने में, ठीक है, क्योंकि अब क्या बचे हैं, डाईसैकेराइड्स हैं, उसमें थोड़ा बहुत बताना है आपको, और बाकी जो आपकी शुगर वगैरह होंगी, राइबोस शुगर है, डीऑक्सी राइबोस शुगर है, उनके बारे में बताना है, जो डीएनए में पाई जाती है ना राइबोस शर्करा, डीऑक्सी राइबोस, उसके बारे में बताना है। तो दो या तीन लेक्चर्स लगेंगे आगे, उसमें ये आपकी यूनिट कंप्लीट हो जाएगी। तो आप नोट कीजिए, फिर मिलते हैं अगले लेक्चर में।